नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। आर्टिकल की पूरी जो थीम है वो इसी बात पर आधारित है, हमें यानी हम India को एक इंडिपेंडेंट फिस्कल काउंसिल की आवश्यकता है। सबसे पहले बैकग्राउंड की बात करते हैं। आज के समय में कोविड नाइन्टीन की महामारी के कारण फिस्कल सिचुएशन काफ़ी ख़राब है। 2019-20 में यानी पिछले फाइनेंशियल ईयर में कैग के द्वारा एस्टिमेट लगाया गया कि India का जो फिस्कल डेफिसिट था वो 4.6% था। यह रिवाइज्ड एस्टिमेट से भी 0.8% ज़्यादा है। करंट फाइनेंशियल ईयर के लिए एस्टिमेट ये लगाया गया था कि फिस्कल डेफिसिट जो है 3.5% तक रहेगा, लेकिन देखो आपको पता है रेवेन्यू कम प्राप्त हुआ है इस साल महामारी के कारण, तो फिस्कल डेफिसिट 7% ऑफ जीडीपी जा सकता है। यहाँ पे देखो पहले एस्टिमेट था 3.5% ऑफ जीडीपी का, लेकिन अब 7% ऑफ जीडीपी जा सकता है हमारा फिस्कल डेफिसिट। और अगर हम यूनियन और स्टेट्स दोनों के फिस्कल डेफिसिट को मिला दें तो ये ऑलमोस्ट 12% ऑफ जीडीपी हो जाएगा और ओवरऑल India पर जो कर्ज है वो 85% ऑफ जीडीपी हो जाएगा। अगर देखो बजट के बाहर की लाइबिलिटीज को कंसीडर किया जाए तो सिचुएशन और भी ज़्यादा अलार्मिंग मिलेगी। अब क्वेश्चन यही उठता है कि इस अलार्मिंग सिचुएशन को टैकल करने के लिए क्या किया जाए। राइटर तो यही कहते हैं अगर सरकार चाहती है कि फिस्कल डेफिसिट कम हो, हमारी इकोनॉमी स्टेबल रहे, फिस्कल कंसोलिडेशन हमारे देश की इकोनॉमी में हो, तो एक इंडिपेंडेंट फिस्कल काउंसिल इस्टेब्लिश करने की आवश्यकता है। ये फिस्कल काउंसिल बजट में कॉम्प्रिहेंसिवनेस, ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी, इन सब चीज़ों को इंश्योर करेगी। आज क्या होता है, मतलब प्रेजेंट गवर्नमेंट की बात नहीं है, विभिन्न सरकारें एफआरबीएम एक्ट में जो टारगेट्स हैं कि हम 2021 तक हमारे फिस्कल डेफिसिट को इतना कम करेंगे, 2022 तक इतना कम करेंगे, इन सब टारगेट्स को बार-बार पोस्टपोन कर दिया जाता है। जो बिल पेमेंट्स करनी होती है सरकार को वो टाइमली पे नहीं की जाती। और देखो अपना खर्च छुपाने के लिए सरकार ऑफ बजट फाइनेंसिंग करती है। जैसे एग्जांपल देता हूं, फूड सब्सिडी सरकार को देनी होती है, लेकिन सरकार क्या बोलती है एफसीआई को कि आप नेशनल सेविंग स्कीम से लोन ले लीजिए। अब ये चीज़ सरकार को बजट में नहीं दिखानी पड़ेगी, तो बजट में सरकार का एक्सपेंडिचर कम दिखेगा। कहने का मतलब ये है सिंपल भाषा में, सरकार जुगाड़ करती है कि बजट में एक्सपेंडिचर कम दिखे, इसलिए बजट के बाहर जाके कुछ डेटा को मैनिपुलेट किया जाए। लेकिन देखो खर्च तो हो ही ना रहा है ना, बजट में आप नहीं दिखाओगे तो क्या हो गया, लेकिन खर्च तो हो ही रहा है। यहाँ पे देखो काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं ऑफसेट बजटिंग के, जैसे special banking arrangement for covering arrears of fertiliser subsidy, issuing short term bonds, unsecured loans, national small saving fund से उधारी लेना एफसीआई के द्वारा ताकि फूड सब्सिडी को मीट किया जा सके। Next, long term irrigation fund जो कि क्रिएट किया गया था नाबार्ड के द्वारा, इस फंड से इरिगेशन प्रोजेक्ट्स की फाइनेंसिंग करना, या फिर इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन से लोन लेकर रेलवे प्रोजेक्ट्स की फाइनेंसिंग करना। अब कायदे से ये सब चीज़ें, ये सब जो खर्चा होता है बजट में आना चाहिए, बट बजट से बाहर जाके सरकार जुगाड़ करने की कोशिश करती है ताकि वो डेटा बजट में नहीं आएगा तो खर्च कम दिखेगा, खर्च कम दिखेगा तो फिस्कल डेफिसिट कम दिखेगा। तो ट्रांसपेरेंसी का अभाव है। पहले भी काफ़ी कमेटीज ने कहा है कि एक अलग से इंडिपेंडेंट काउंसिल तो होनी ही चाहिए। जैसे थर्टीन फाइनेंस कमीशन ने कहा था कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा एक कमेटी को अपॉइंट किया जाए जो बाद में ट्रांसफॉर्म करे अपने आप को फिस्कल काउंसिल के तौर पे, ये एनुअल बेसिस पर इंडिपेंडेंट पब्लिक रिव्यू करे एफआरबीएम एक्ट का। इसके अलावा जो पॉलिसी डिसीजंस लिए जाते हैं उनका क्या फिस्कल इंपैक्ट होगा इसको भी रिव्यू किया जाए। इवन एफआरबीएम रिव्यू कमेटी के द्वारा भी इसी प्रकार की रिकमेंडेशन दी गई थी और कहा गया था कि फाइनेंस मिनिस्ट्री एक काउंसिल को अपॉइंट करे जो कि इंडिपेंडेंट रिव्यू करे एफआरबीएम एक्ट का। आर्टिकल में यह कहा जाता है, देखो अगर फाइनेंस मिनिस्ट्री ही काउंसिल को अपॉइंट करेगी तो वो काउंसिल इंडिपेंडेंट रूप से काम कर ही नहीं सकेगी, क्योंकि कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा। आपको अपॉइंट ही फाइनेंस मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया है तो आप उन्हीं के इशारों पर काम करोगे, फाइनेंस मिनिस्ट्री के डिसीजंस को आप क्रिटिसाइज नहीं करोगे। तो इसलिए आवश्यकता यह है एफआरबीएम एक्ट में ही अमेंडमेंट कर दिया जाए और अलग से एक इंडिपेंडेंट फिस्कल काउंसिल इस्टेब्लिश की जाए जो पार्लियामेंट के द्वारा ही अपॉइंट हो और पार्लियामेंट को ही रिपोर्ट करे। फाइनेंस मिनिस्ट्री का इसमें रोल नहीं होना चाहिए क्योंकि कंफ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगा, ये कमेटी फाइनेंस मिनिस्ट्री के फैसलों को चैलेंज नहीं कर सकेगी। यहां पर आगे डेफिनेशन दी गई है इंडिपेंडेंट फिस्कल इंस्टीट्यूशन की।
OECD के एक जर्नल में डेफिनेशन बताई गई थी कि फिस्कल काउंसिल एक पब्लिकली फंडेड एंटिटी हो सकती है जिसमें नॉन इलेक्टेड प्रोफेशनल्स हों जिनको काम दिया जाए, सरकार की फिस्कल परफॉर्मेंस की नॉन पार्टीशन ढंग से देखरेख की जाए, मतलब बिल्कुल इंडिपेंडेंट होके। अगर सरकार कुछ गलती कर रही है तो साफ तौर पे बताया जाए सरकार का ये जो फैसला है ये गलत है, और अगर सही काम कर रही है तो वो भी इंडिपेंडेंट होके बताया जाए। इस प्रकार के इंस्टीट्यूशन के द्वारा जब देखो ऑब्जेक्टिव और साइंटिफिक एनालिसिस किया जाएगा तो फिस्कल परफॉर्मेंस जो है हमारे देश की इकोनॉमी की वो इंप्रूव होगी, देश की इकोनॉमी में और पब्लिक फाइनेंसिस में स्टेबिलिटी आएगी। ये सब काम हो सकते हैं इंडिपेंडेंट फिस्कल इंस्टीट्यूशन के। ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी फिक्स करना बजट में, इससे डिबेट का जो लेवल है वो भी बढ़ेगा। अभी देखो सरकार बहुत सारा डेटा रिलीज करती है, अपोजिशन ज़्यादा ध्यान नहीं देती उस डेटा पे, तो डिबेट ही नहीं होती पार्लियामेंट में। अगर इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशन होगा तो वो पूरी ट्रांसपेरेंसी के साथ और अकाउंटेबिलिटी के साथ डेटा की इंटरप्रिटेशन करेगा और इससे डिबेट का लेवल बढ़ेगा, इवन लोगों में भी जागरूकता आएगी। एक काम ये होगा इस इंस्टीट्यूशन का, सरकार का जो फिस्कल डेटा है या फिर फिस्कल पॉलिसीज और प्रोग्राम्स हैं उनकी मॉनिटरिंग करना, उन पर ऑब्जेक्टिव अपना व्यू प्रेजेंट करना, ऑब्जेक्टिव एनालिसिस करना, अगर कोई अल्टरनेट पॉलिसी ऑप्शन हो सकता है तो वो भी सजेस्ट करना। नेक्स्ट पॉइंट, जो प्रोग्राम्स पर खर्च आता है, सरकार काफ़ी प्रोग्राम्स चलाती है, उन पर जो खर्च आता है उनका साइंटिफिक एस्टिमेट लगाना और लोगों में जागरूकता पैदा करना कि सरकार ने ये जो फैसला लिया है इसके फिस्कल इंप्लीकेशन क्या होगी, ताकि लोग भी समझें कि सरकार के भी कुछ कंस्ट्रेंट्स हैं, सरकार इसका प्रोविजन नहीं कर सकती, इससे इतना सारा खर्च आएगा। जैसे कई बार जनता बोल देती है कि सरकार ऐसी स्कीम क्यों नहीं चला सकती, तो अगर ये काउंसिल पूरा बताएगी कि इस प्रकार के प्रोग्राम या फिर स्कीम चलाने पर इतना खर्च आएगा और बजट में इसका प्रोविजन अभी फिलहाल करना पॉसिबल नहीं है। इवन अगर देखो ऑब्जेक्टिव और साइंटिफिक एनालिसिस इस काउंसिल के द्वारा किया जाएगा सरकार के वेरियस डिसीजंस का, फॉर एग्जांपल पॉपुलिस्ट डिसीजंस का, सरकार काफ़ी बार जनता को लुभाने के लिए स्कीम चलाती है, तो ये काउंसिल बताएगी कि आपने जो स्कीम चलाई है इसका ये इंपैक्ट होगा, तो एक डेटरेंस क्रिएट होगी, कल को सरकार डिस्करेज होंगी इस प्रकार की पॉपुलिस्ट स्कीम चलाने के लिए। इसके बाद आर्टिकल में दूसरे देशों के एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं। काफ़ी सारे देशों में इस प्रकार की इंडिपेंडेंट जो फिस्कल काउंसिल है या फिर फिस्कल इंस्टीट्यूशन है इस्टाब्लिश हुआ है और इसके काफ़ी बेहतर परिणाम भी देखने को मिले हैं।
जैसे एग्जाम्पल दिया जाता है बेल्जियम का, चिली का, यूके का, अलग अलग नाम हैं काउंसिल्स के। जैसे बेल्जियम में फेडरल प्लानिंग ब्यूरो, चिली में दो अलग से इंडिपेंडेंट बॉडीज इस्टाब्लिश की गई थी, यूके में ऑफिस फॉर बजट रिस्पॉन्सिबिलिटी, इसको काम दिया गया था फिस्कल सस्टेनेबिलिटी को रिस्टोर करना। इसके बाद आर्टिकल में ये कहा जाता है कि अगर ये इंडिपेंडेंट फिस्कल इंस्टीट्यूशन इस्टाब्लिश होता है तो नो प्रिंसिपल्स पर ध्यान दिया जाए। सबसे पहले local ownership, independence and non partisanship, mandate, resources, relationship with legislature, access to information, transparency, communication और सबसे लास्ट में एक्सटर्नल वैल्यूएशन। फाइनल वर्ड्स में ये कहा जाता है राइटर के द्वारा, देखो कुछ एक्सपर्ट्स बोल देते हैं कि पहले भी बहुत कुछ हुआ है, जैसे एफआरबीएम एक्ट आया था, इसी काम के लिए आया था, तो फिर क्या अलग से इंडिपेंडेंट काउंसिल इस्टाब्लिश की जाती है तो ये सफल हो पाएगी? तो राइटर कहते हैं एफआरबीएम एक्ट पूरी तरह से तो फेलियर नहीं रहा है। हाँ, सोचा जो गया था कि सिस्टमेटिक ढंग से एफआरबीएम एक्ट के अकॉर्डिंग सरकार अपना फिस्कल डेफिसिट कम कर देगी, वैसा तो नहीं हुआ, लेकिन एफआरबीएम एक्ट के कारण अवेयरनेस जरूर आई है। और बात करें कि ये इंडिपेंडेंट काउंसिल सफलतापूर्वक अपना काम कर सकेगी या फिर नहीं कर सकेगी अगर इस्टाब्लिश होती है, तो एक बहुत ही अच्छी बात राइटर बोलते हैं, ये लाइन देखिए कि अगर तो देखो पॉलिटिकल विल है तो तो फिर इस काउंसिल के इस्टाब्लिश करने की आवश्यकता ही नहीं है। पहले जो एक्ट था for example F R B M act, उसके अकॉर्डिंग ही सरकार काम कर लेती अगर तो सरकार के अंदर पॉलिटिकल विल होती। और अगर पॉलिटिकल विल नहीं है तो फिर आप ये इंडिपेंडेंट काउंसिल अगर इस्टाब्लिश करोगे तो ये भी ठीक से काम नहीं कर सकेगी, सरकार कोई ना कोई बहाना ढूंढ के इस काउंसिल की रिकमेंडेशंस को भी इग्नोर कर देगी। तो पॉलिटिकल विल का होना जरूरी है। ये हमने पूरा आर्टिकल डिस्कस किया।
इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.